जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को श्री राधा अष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। राधा अष्टमी राधा रानी के प्राकट्योत्सव के रूप में मनाई जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भाद्रपद शुक्ल अष्टमी तिथि के दिन वृषभानु जी के घर राधा रानी का जन्म हुआ था। इस दिन को उनके जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है और आज के दिन राधा रानी के साथ भगवान श्री कृष्ण की भी पूजा की जाती है। ये दिन प्रेम, समर्पण और भक्ति का प्रतीक माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन राधा रानी वृषभानु जी को एक तालाब में खिले हुए कमल के पुष्प के बीचों बीच मिली थी। वह तिथि अष्टमी थी, तभी से अष्टमी तिथि को श्री राधा अष्टमी का पर्व मनाया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन राधा कृष्ण की पूजा करने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की सभी इच्छाएं पूर्ण करते हैं। इस व्रत के पालन से गृहस्थ जीवन में सुख समृद्धि और सौभाग्य की वृद्धि होती है। मध्याह्न काल में भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की पूजा करना विशेष लाभदायक रहता है। राधा अष्टमी के दिन आप राधा रानी की पूजा करते समय उन्हें अरबी की सब्जी का भोग अवश्य लगाएं जो कि शुद्ध सात्विक बनी हुई हो, क्योंकि अरबी की सब्जी ऐसा कहा जाता है राधा रानी को अत्यंत प्रिय है। इस दिन ओम ह्रीं श्रीं राधिकाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। कुमारी कन्याएं या अविवाहित लोग यदि इस मंत्र का जाप करते हैं तो उनके विवाह में आ रही बाधाएं दूर होती हैं। जो लोग प्रेम विवाह चाहते हैं वो आज के दिन ओम क्लीं कृष्णाय गोपीजन वल्लभाय स्वाहा इस मंत्र का यथासंभव जाप करें। हिंदू धर्म में लगभग सभी व्रत उपवास ऐसे हैं जो लगभग 24 घंटे या फिर सुबह से लेकर रात तक रखे जाते हैं। एकमात्र श्री राधा अष्टमी का ही व्रत ऐसा व्रत है जिसमें भक्त सुबह से उपवास रखते हैं और दोपहर के समय भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की पूजा करके व्रत का पारण कर लेते हैं, यानी उपवास खोल लेते हैं। क्योंकि मान्यताओं के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि एक बार भगवान श्री कृष्ण के पूछने पर राधा रानी ने उनसे कहा था कि भगवान श्री कृष्ण के भक्त तो उन्हें मनाने के लिए सुबह से लेकर रात तक प्रतीक्षा करते हैं, रात तक उपवास रखते हैं, लेकिन मैं अपने भक्तों को इतना कष्ट नहीं दे सकती, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मेरे भक्त आज मेरे जन्मोत्सव के दिन सुबह से लेकर दोपहर तक ही उपवास रखें, क्योंकि भक्तों को श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन सुबह से लेकर रात 12 बजे तक इंतजार करना होता है। तब तक कान्हा जी के भक्तों को भूखा प्यासा रहना पड़ता है। तब राधा रानी ने कहा कि मैं अपने भक्तों को इतनी देर तक निराहार नहीं देख सकती, इसलिए मेरे भक्त भाद्रपद शुक्ल अष्टमी तिथि के दिन दोपहर 12 बजे के बाद व्रत का पारायण कर सकते हैं। श्री राधा अष्टमी के दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद सूर्य देवता को अर्घ देकर व्रत करने का संकल्प लिया जाता है। मंदिर में गंगा जल छिड़ककर साफ शुद्ध किया जाता है। एक चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर उस पर श्री राधा रानी और भगवान कृष्ण की प्रतिमा या तस्वीर की स्थापना की जाती है।
कलश की स्थापना करने के बाद धूप दीप जलाया जाता है। यदि धातु की प्रतिमा है तो पंचामृत से और उसके बाद शुद्ध जल से स्नान कराया जाता है। फिर भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी के मंत्रों का जाप करके श्री राधा अष्टमी की कथा भी सुनी जाती है, जो कि आपको इस दिन हमारे चैनल पर भी सुनाई जाएगी, आप सुन सकते हैं। आज के दिन श्री राधा रानी का श्रृंगार भी करना चाहिए। राधा रानी को भोग लगाने के बाद भगवान श्री कृष्ण का पूजन करें और भगवान को जो भी आप भोग अर्पित करते हैं उसमें तुलसी के पत्ते अवश्य रखें, लेकिन राधा रानी को तुलसी के पत्ते अर्पित ना करें। सबसे अंत में श्री कृष्ण चालीसा, श्री राधा चालीसा पाठ करने के बाद भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की आरती उतारनी चाहिए और आसपास के लोगों में प्रसाद बांटना चाहिए। कुछ लोग ये भी जानना चाहते हैं कि क्या आज के दिन हम राधा रानी को सिंदूर चढ़ा सकते हैं, उन्हें लाल चुनरी या श्रृंगार की सामग्री अर्पित कर सकते हैं। तो देखिए, श्री राधा रानी भगवान श्री कृष्ण की प्राण वल्लभा हैं, उनके हृदय में विराजमान हैं। लोगों का ऐसा मानना है कि भगवान श्री कृष्ण का श्री राधा रानी से विवाह नहीं हुआ था, लेकिन अगर आप धार्मिक पुराण पढ़ेंगे तो आप स्वयं जानेंगे कि ब्रह्मा जी ने ही भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी का विवाह रचाया था। इसलिए राधा रानी भगवान श्री कृष्ण की पत्नी भी हैं, अर्धांगिनी भी हैं। और आज के दिन जो भक्त राधा रानी को इस रूप में देखते हैं वो राधा रानी को सिंदूर भी चढ़ा सकते हैं, उनका सोलह श्रृंगार भी कर सकते हैं। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 10 सितंबर मंगलवार की रात ग्यारह बजकर तेरह मिनट से और 11 सितंबर बुधवार की रात ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पर तिथि समाप्त होगी। इसलिए इस बार 11 सितंबर दिन बुधवार को श्री राधा अष्टमी का व्रत रखा जाएगा। श्री राधा अष्टमी इसी दिन मनाई जाएगी और इसी दिन से ही श्री महालक्ष्मी व्रत भी प्रारंभ हो जाते हैं, जो लगातार 16 दिन तक रखे जाते हैं। इसकी भी कंप्लीट वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। अब जानते हैं इस दिन रहने वाले मुहूर्तों के बारे में। सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर सोलह मिनट पर, सूर्यास्त शाम छह बजकर तीस मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर उनतालीस मिनट से पाँच बजकर सत्ताईस मिनट। अमृतकाल दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से एक बजकर छियालीस मिनट तक। राहु काल दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक। और व्रत का पारण आप कर सकते हैं दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट से चार बजे के बीच में। इस दिन पूजा का सबसे शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। आप दोपहर में पूजा करने के बाद जो व्रत पारण मुहूर्त है उस समय व्रत का पारण कर सकते हैं। स्वयं पारण करने से पहले यथासंभव दान दक्षिणा किसी को अवश्य दें। ये थी आज की वीडियो। जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राधे जरूर लिखिएगा।